हेलो दोस्तों, डिक्टेशन स्टार्ट होगी तीन सेकंड बाद। स्टार्ट। जिसका अंदेशा था कोमा वही हो रहा है। स्टॉप। लखीमपुर खीरी की घटना के बाद जहां विपक्षी दलों का सारा जोर उत्तर प्रदेश और केंद्र सरकार को घेरकर राजनीतिक लाभ उठाना है कोमा वही इन सरकारों की कोशिश है जैसे तैसे ऐसा न होने देना। स्टॉप। चूँकि पंजाब और उत्तर प्रदेश समेत अन्य राज्यों के विधानसभा चुनाव निकट हैं, इसलिए विपक्षी दल लखीमपुर खीरी कांड को हर हाल में तूल देते ही रहेंगे। स्टॉप। यही काम किसान संगठन भी करेंगे कोमा क्योंकि उनका भी उद्देश्य इन चुनावों को अपने पक्ष में भुनाना है। स्टॉप। हालांकि उत्तर प्रदेश सरकार किसान संगठनों की मांग के अनुरूप लखीमपुर खीरी घटना की न्यायिक जांच पर सहमत हो गई है कोमा लेकिन यह साफ दिख रहा है कि विपक्षी दलों को यह रास नहीं आया है। स्टॉप। वे किसान संगठनों को उकसाने में जुट गए हैं। स्टॉप। नतीजा यह है कि उनकी ओर से भी नई नई मांगें रखे जाने के साथ ही इसकी चेतावनी भी दी जा रही है कि यदि उनके मन का नहीं हुआ तो वे कड़े फैसले लेंगे। स्टॉप। पता नहीं इसका मतलब क्या है कोमा लेकिन कोई भी समझ सकता है कि इसके नतीजे में उनका धरना प्रदर्शन और व्यापक एवं उग्र रूप ले सकता है। स्टॉप। यदि ऐसा होता है तो कानून एवं शांति व्यवस्था के लिए चुनौती और बढ़ जाएगी। स्टॉप। वास्तव में जब कोई आंदोलन आवश्यकता से अधिक लंबा खिंचता है तो वह अपने उद्देश्य से भटकता ही है। स्टॉप पैरा। इसमें संदेह है कि किसान संगठन और विपक्षी दल न्यायिक जांच और उसके निष्कर्षों से संतुष्ट होने वाले हैं कोमा क्योंकि उनका मूल उद्देश्य उत्तर प्रदेश और केंद्र सरकार को किसान विरोधी साबित करना और उनकी छवि पर प्रहार करना है। स्टॉप। पता नहीं कि वे इसमें सफल होंगे या नहीं कोमा लेकिन यह तय है कि इस चक्कर में वे सारे मसले पीछे छूट जाएंगे कोमा।
जो किसान संगठनों की ओर से कृषि कानून विरोधी आंदोलन के तहत उठाए जा रहे थे। स्टॉप। इसके अलावा आम किसानों की स्थिति सुधारने का लक्ष्य भी ओझल होगा कॉमा क्योंकि इसके आसार कम हैं कि आम किसानों की भलाई के लिए बनाए गए तीन नए कृषि कानून हाल फिलहाल अस्तित्व में आने वाले हैं। स्टॉप। किसान संगठन और उनका साथ दे रहे विपक्षी दल चाहे जो दावा करें कॉमा सच यह है कि उनके रवैये के कारण आम किसान खुद को हाशिए पर पा रहे हैं। स्टॉप। यदि देश के छोटे किसान अपनी बात कहने के लिए आगे नहीं आ रहे अथवा वे सड़कों पर उतर नहीं रहे तो इसका यह अर्थ नहीं कि वे पंजाब कॉमा हरियाणा और पश्चिमी उत्तर प्रदेश के समर्थ किसानों की ओर से चलाए जा रहे आंदोलन के साथ हैं। स्टॉप। ऐसा नहीं है और इसी कारण देश के बाकी हिस्सों में इस आंदोलन का असर नहीं। स्टॉप पैरा। इलाहाबाद हाईकोर्ट ने एक मुकदमे की सुनवाई के दौरान महत्वपूर्ण टिप्पणी की है कि वकील यदि फीस ले रहे हैं तो उन्हें काम भी करना चाहिए। स्टॉप। कोर्ट का आशय यह है कि किसी ने यदि आपको आपकी मेहनत की फीस अदा की है तो आप उसके हितों की अनदेखी नहीं कर सकते। स्टॉप। वकील हड़ताल पर है और वादकारी उपस्थित है तो कोर्ट उसे सुनकर मामले में फैसला सुनाए। स्टॉप। इसमें कोई दो राय नहीं कि अधिवक्ताओं की पड़ताल से सबसे अधिक प्रभावित न्याय की उम्मीद से अदालत पहुंचे वादकारी ही होते हैं। स्टॉप। बहुत से लोग तो दूर दराज से लंबी यात्रा करके आते हैं और उन्हें मुकदमे की सुनवाई न होने पर मायूसी के साथ ही आर्थिक नुकसान भी उठाना पड़ता है। स्टॉप। मामला जौनपुर मछली शहर की राजस्व अदालत से जुड़ा है, जिसे हाईकोर्ट ने म्यूटेशन वाद तय करने का निर्देश दिया था स्टॉप वकीलों की हड़ताल एवं पीठासीन अधिकारी की प्रशासनिक कार्य व्यस्तता के कारण यह तय नहीं हुआ स्टॉप कोर्ट ने इस मामले के बहाने अन्य अदालतों को आईना दिखाया कि व्यस्तता सुनवाई टालने का आधार नहीं हो सकती स्टॉप अधिकारियों में अपने दायित्व समय सीमा के भीतर पूरा करने की आकांक्षा होनी चाहिए स्टॉप उप्र जनहित गारंटी एक्ट 2011 के तहत लोगों की समस्याओं का समाधान एक निश्चित अवधि के भीतर होना चाहिए स्टॉप कोर्ट की यह टिप्पणी इसलिए महत्वपूर्ण है कि प्रदेश की राजस्व अदालतों में लाखों वाद लंबित हैं स्टॉप तहसीलदार से लेकर एसडीएम कॉमा अपर जिला अधिकारी और जिलाधिकारी तक मुकदमों की सुनवाई में रुचि नहीं लेते स्टॉप यहां तक कि हाईकोर्ट में भी 10 लाख मुकदमे लंबित हैं और इसके मुख्य कारणों में एक अधिवक्ताओं की हड़ताल भी है स्टॉप इसीलिए कोर्ट ने अपने आदेश की प्रति सभी बार एसोसिएशनों comma UP bar council comma भारतीय बार काउंसिल कॉमा जिला जजों कॉमा मंडलायुक्तों और राजस्व परिषद को भेजने का निर्देश दिया है स्टॉप वस्तुतः अदालतों के कार्य दिवस का एक एक दिन महत्वपूर्ण होता है स्टॉप एक कार्य दिवस की हानि से कई मुकदमे लंबित हो जाते हैं और वादकारी को न्याय में विलंब होता है कॉमा यह अधिवक्ताओं को समझना होगा स्टॉप।